आज के वचन के मनन के बारे में हम पढ़ेंगे यूहन्ना रचित सुसमाचार, उनका पाँच अध्याय और उनकी इकतीस से लेकर छियालीस फोर्टी सेवन तक हम पढ़ेंगे और सुनेंगे।
यदि मैं आप ही अपनी गवाही दूँ तो मेरी गवाही सच्ची नहीं। एक और है जो मेरी गवाही देता है, और मैं जानता हूँ कि जो मेरी गवाही देता है, वह सच्ची है। तुमने यूहन्ना से पुछवाया और उसने सच्चाई की गवाही दी है, परंतु मैं अपने विषय में मनुष्य की गवाही नहीं चाहता तो भी मैं ये बातें इसलिए कहता हूँ कि तुम्हें उद्धार मिले। वह तो जलता और चमकता हुआ दीपक था, और तुम्हें कुछ देर तक उसकी ज्योति में मगन होना अच्छा लगा। परंतु मेरे पास जो गवाही है, वह यूहन्ना की गवाही से बड़ी है, क्योंकि जो काम पिता ने मुझे पूरा करने को सौंपा है, अर्थात यही काम जो मैं करता हूँ, वे मेरे गवाह हैं कि पिता ने मुझे भेजा है, और पिता जिसने मुझे भेजा है, उसी ने मेरी गवाही दी है। तुमने न कभी उसका शब्द सुना और न उसका रूप देखा है, और उसके वचनों को मन में स्थिर नहीं रखते, क्योंकि जिसे उसने भेजा, उसकी प्रतीति नहीं करते। तुम पवित्र शास्त्र में ढूंढते हो, क्योंकि समझते हो कि उसमें अनंत जीवन तुम्हें मिलता है, और यह वही है जो मेरी गवाही देता है। फिर भी तुम जीवन पाने के लिए मेरे पास आना नहीं चाहते। मैं मनुष्यों से आदर नहीं चाहता, परंतु मैं तुम्हें जानता हूँ कि तुम में परमेश्वर का प्रेम नहीं। मैं अपने पिता के नाम से आया हूँ और तुम मुझे ग्रहण नहीं करते। यदि कोई और अपने ही नाम से आए तो उसे ग्रहण कर लोगे। तुम जो एक दूसरे से आदर चाहते हो और वह आदर जो अद्वैत परमेश्वर की ओर से है नहीं चाहते, किस प्रकार विश्वास कर सकते हो? यह ना समझो कि मैं पिता के सामने तुम पर दोष लगाऊँगा। तुम पर दोष लगाने वाला तो है, अर्थात मूसा, जिस पर तुमने भरोसा रखा है। क्योंकि यदि तुम मूसा की प्रतीति करते तो मेरी भी प्रतीति करते, इसलिए कि उसने मेरे विषय में लिखा है। परंतु यदि तुम उसकी लिखी हुई बातों की प्रतीति नहीं करते तो मेरी बातों की क्यों कर प्रतीति करो?
इन वचनों के अंदर हम पढ़ते हैं, वहाँ पर यीशु मसीह के बारे में यीशु मसीह खुद गवाही देकर कहता है कि मैं यदि आप ही अपनी गवाही दूँ तो मेरी गवाही सच्ची नहीं, लेकिन एक और है जो मेरी गवाही देता है और मैं जानता हूँ कि वो मेरी जो गवाही वह देता है वह सच्ची है। एक्चुअली यीशु मसीह की गवाही सच्ची थी। उसने खुद कहा जब इस संसार में आया, अपने आप को उसने प्रकट किया कि मैं परमेश्वर का पुत्र हूँ, और मैं संसार की ज्योति बनकर इस संसार में आया हूँ, संसार को उजियाला देने के लिए मैं आया हूँ। जो कोई मुझ पर विश्वास करेगा अनंत जीवन उसका है। काफ़ी चीज़ें बताकर उसने अपने बारे में गवाही दी, परंतु एक और है जो मेरे बारे में गवाही देता है और वह गवाही सच्ची है। उनकी गवाही और यूहन्ना की गवाही एक सी थी, दोनों की गवाही सच्ची थी, लेकिन यीशु मसीह खुद उनके बारे में बताने के लिए वो नहीं कह रहा था, क्योंकि वो जानता था कि वो अपने बारे में अगर बोलेंगे फिर भी लोग उनकी बात पर विश्वास नहीं करेंगे। और इसलिए नीति वचन सत्ताईस दो में जैसे लिखा है कि तेरी प्रशंसा और और लोग करे तो करे, परंतु तू आप न करना। दूसरा तुझे सराहे तो सराहे, परंतु तू अपनी सराहना करना। एक मनुष्य के बारे में लिखा है कि तू दूसरे लोग तेरी सराहना करे, दूसरे लोग तेरी प्रशंसा करे, लेकिन तुम खुद मत करना। शायद इस बात को लेकर यीशु मसीह शायद वो अपनी गवाही के बारे में बताता है कि मेरी गवाही मैं अगर दूं, मेरी गवाही तो सच्ची है, लेकिन वो आप नहीं मानेंगे। इसलिए वो यूहन्ना की ओर वो बताता है कि एक और है जो मेरे बारे में गवाही देता है, और तुम लोगों ने यूहन्ना से पूछवाया और उसने सच्चाई की गवाही दी। प्रियो, लेकिन हम जानते हैं कि यूहन्ना ने उसके प्रकट होने से पहले इस संसार में यीशु मसीह के बारे में उसने बताया, और उसने बताया कि मेरे बाद जो आ रहा है वो मेरे से बढ़कर है, मुझसे बढ़कर है, क्योंकि वो मुझसे पहले था, और जिसका वर्णन मैं आप लोगों को किया है। हम देखते हैं कि यीशु मसीह संसार में आया, यीशु मसीह अपने लोगों के पास आया, लेकिन अपनों ने उसे ग्रहण नहीं किया। परंतु जितनों ने उसे ग्रहण किया उसने उन्हें परमेश्वर के संतान होने का अधिकार दिया, अर्थात उन्हें जो उसके नाम पर विश्वास रखते हैं। प्रियो, वो अनुग्रह और सच्चाई से परिपूर्ण था। वो परमेश्वर का प्रिय पुत्र था। परमेश्वर खुद उसके बारे में गवाही दी। जब यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला यीशु मसीह को बपतिस्मा दिया और उनके ऊपर पवित्र आत्मा कबूतर की नाई जब उतरा, तो परमेश्वर ने खुद बोला, परमेश्वर ने खुद बताया कि यह मेरा प्रिय पुत्र है जिस पर मैं प्रसन्न हूँ। परमेश्वर पिता ने भी गवाही दी, यूहन्ना ने भी गवाही दी, लेकिन लोग उस पर विश्वास नहीं कर रहे थे। फिर भी वो चाहता है कि मनुष्य मेरे, मेरे बारे में गवाही ना दे तो चलेगा, उनके विषय में मनुष्य गवाही नहीं चाहता, तो भी ये बातें मैं इसलिए कहता हूँ कि तुम्हें उद्धार मिले, तुम्हें बचाया जाए, इसलिए मैं इस बात को मैं कहता हूँ, क्योंकि यूहन्ना जो जलता हुआ और चमकता हुआ दीपक था और तुम्हें कुछ देर तक उसकी ज्योति में मगन होना अच्छा लगा, लेकिन मेरे पास उससे भी एक बड़ी गवाही है।
और ये गवाही उससे बड़ी है, क्योंकि जो काम पिता ने मुझे पूरा करने को सौंपा है, अर्थात यही काम जो मैं करता हूँ, वे मेरे गवाह हैं कि पिता ने मुझे भेजा है। वो अपनी गवाही के बारे में बता रहा था। यूहन्ना ने जो गवाही बताई, उससे बढ़कर मैं एक बड़ी गवाही आपको बताता हूँ। यह गवाही यह है कि जो काम पिता ने मुझे पूरा करने के लिए सौंपा है, अर्थात यही काम जो मैं करता हूँ, वो मेरे गवाह है कि पिता ने मुझे भेजा है। प्रियो, यीशु मसीह परमेश्वर का प्रिय पुत्र है। वो संसार को, संसार के लोगों के लिए एक वरदान है। जैसे यूहन्ना तीन सोलह में हम पढ़ते हैं कि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि अपना इकलौता पुत्र दिया, ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे उसका नाश न हो, लेकिन वह अनंत जीवन पाए। यूहन्ना बहुत बार उनके बारे में गवाही देता रहा, लेकिन लोग उस पर विश्वास नहीं करते थे। लेकिन अभी यीशु मसीह एक बड़ी गवाही के बारे में वो बताते हैं कि पिता ने जो काम करने के लिए मुझे भेजा है वो मेरे गवाह है। एक बार यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने अपने चेलों से कहा कि तुम यीशु मसीह का, यीशु मसीह के पास जाकर तुम पूछो कि जो आने वाला था, आने वाला था वो तू ही कि और, और दूसरा कोई आने वाला है। तो जब चेलों ने यीशु मसीह के पास जाकर पूछा तो यीशु मसीह ने अपने बारे में बताया कि तो उसने यह कहा कि जो कुछ तुम सुनते हो और देखते हो वह सब जाकर यूहन्ना से कह दो कि अंधे देखते हैं और लंगड़े चलते फिरते हैं, कोढ़ी शुद्ध किए जाते हैं और बहरे सुनते हैं, मुर्दे जिंदा किए जाते हैं और कंगालों को सुसमाचार सुनाया जाता है, और धन्य है वह जो मेरे कारण ठोकर न खाए। यीशु मसीह के कामों के द्वारा विश्वास करने के लिए यीशु मसीह कहते हैं कि जो काम पिता ने मुझे करने के लिए भेजा है उन कामों को तुम देखो, उन कामों को देखकर, उन आश्चर्यकर्मों को देखकर तुम विश्वास करो, क्योंकि पिता ने मुझे इसलिए भेजा है ताकि तुम विश्वास करो और अनंत जीवन पाओ, तुम उद्धार को पालो। प्रियो, जब यीशु मसीह की गवाही के बारे में हम सुनते हैं, एक बड़ी गवाही कि उसने उसके आश्चर्य कर्मों के द्वारा उसने प्रकट की, पिता ने उससे भेजा था और उसने खुद अपने बारे में गवाही दिया। और इसलिए वो यीशु मसीह जो उसको जो सुन रहे थे, जो यहूदी लोग थे, जो मूसा के व्यवस्था पर विश्वास करते थे, और उसी के लिए उसने कहा कि तुम पवित्र शास्त्र में ढूंढते हो या तुम पवित्र शास्त्र में ढूंढो, क्योंकि समझते हो कि उसमें अनंत जीवन तुम्हें मिलेगा, पर यह वही है जो मेरी गवाही देता है, फिर भी तुम जीवन पाने के लिए मेरे पास आना नहीं चाहते। अनंत जीवन जो प्रकट होने वाला था, जो पवित्र शास्त्र बता रहा था, मूसा की व्यवस्था जिसके बारे में बता रही थी कि अनंत जीवन तुम्हें मिलता है, लेकिन जब अनंत जीवन इस संसार में तुम्हें जो प्रकट किया गया, तुम उस पर विश्वास नहीं करते, तुम उस जीवन को पाने के लिए आना नहीं चाहते, तुम मनुष्य का आदर चाहते हैं, परंतु मैं तुम्हें जानता हूं कि तुम्हारे, तुम्हारे अंदर प्रेम नहीं है। परमेश्वर खुद प्रेम है। परमेश्वर ने अपने प्रेम को प्रकट किया, अपने बेटे को इस संसार में भेज दिया। उसने अपने बेटे को इस संसार में भेजकर उसके बलिदान होकर उसने उस कार्य को पूरा किया है। हमें उस पर विश्वास करना है। इसलिए यीशु मसीह खुद कहता है कि तुम्हें उद्धार मिले, इसलिए मैं इस बातों को कहता हूँ। मुझे कोई जरूर नहीं कि दूसरे लोग मेरे बारे में गवाही दे या मनुष्य की गवाही नहीं चाहता, लेकिन इस पिता ने जो कार्य मुझे सौंपा है उस कार्य को मैं करता हूँ। उस कार्य को द्वारा उस काम जो है मेरे बारे में गवाही देते हैं कि मैं परमेश्वर की ओर से आया हूँ, मैं पिता की ओर से आ-, आया हूँ। और इसलिए वो कहता है कि तुम में परमेश्वर का प्रेम नहीं है, पिता के नाम से मैं आया हूँ और तुम मुझे ग्रहण नहीं करते। इसलिए यूहन्ना एक में हम पढ़ते हैं कि वो अपने, अपने लोगों के पास आया, लेकिन अपने लोगों ने उसे स्वीकार नहीं किया, ग्रहण नहीं किया। इसलिए वो कहता है कि जो झूठा मनुष्य झूठ की बातें बोलता है उन पर तुम जल्दी विश्वास करते हो, लेकिन मैं सच्चाई बता रहा हूँ, सच्चाई आपके सामने प्रकट कर रहा हूँ, आप मुझ पर विश्वास नहीं करते। तुम कैसे भी विश्वास करोगे? यह ना समझो कि पिता के सामने मैं आप पर दोष लगाऊंगा। तुम पर दोष तो मैं नहीं लगाऊंगा, दोष लगाने वाला मूसा है, क्योंकि तुम मूसा पर भरोसा रखते हो, मूसा पर विश्वास करते हो। अगर तुम विस-, मूसा पर विश्वास करते हो, उसकी व्यवस्था पर विश्वास करते हो, तो तुम मुझ पर भी विश्वास करो। इसलिए मेरे विषय में जो लिखा है उन पर तुम ध्यान करो, लिखी, लिखी हुई बात पर तुम विश्वास करो। तुम क्यों विश्वास नहीं करते? तो मेरी इस बात पर तुम कैसे विश्वास करोगे? इसलिए यीशु मसीह उन कामों के बारे में बताता है जो यूहन्ना के चेलों को उसने बताया कि तुम जाकर उसको बता दो, जो काम मैं करता हूँ मेरे कारण जो ठोकर न खाए वो धन्य है। प्रियो, आज हम जब यीशु मसीह के बारे में, उनकी गवाही के बारे में हम पढ़ते हैं, हम सुनते हैं, तो हमें विश्वास करना चाहिए कि यीशु मसीह परमेश्वर का पुत्र जो संसार को बचाने के लिए, संसार के अंदर जो पाप, मनुष्य जो पाप के अंदर पड़ा हुआ था, पाप के वश में था, उन्हें छुड़ा ले। जो क्रोध के संतान थे, हम परमेश्वर के शत्रु थे, हम परमेश्वर से दूर थे, लेकिन उसके लहू के द्वारा हम उसके निकट आ गए हैं। हमें विश्वास करना चाहिए और हमारे उद्धार को पा लेना चाहिए। हमारा उद्धार यीशु मसीह के द्वारा प्रकट किया गया है। उनके क्रूस के द्वारा, उनके उस क्रूस के द्वारा, उनके पुनरुत्थान के द्वारा जो हमें अनंत जीवन के लिए वो हमें उद्धार देता है, उस उद्धार को हम पालें। उसने कहा, मैं तुम्हें सच सच कहता हूँ कि जो मेरा वचन सुनकर मेरे भेजने वालों पर विश्वास करता है, अनंत जीवन उसका है और उस पर दंड की आज्ञा नहीं होती, परंतु वह मृत्यु से पार होकर जीवन में प्रवेश कर चुका है। अगर हमें जीवन चाहिए, हम अनंत जीवन का आशीष चाहिए, तो हमें उस पर विश्वास करना जरूरी है। और इसलिए वो कहता है कि तुम्हारे अंदर प्रेम नहीं है, तुम मुझ पर विश्वास नहीं करते, लेकिन जो यूहन्ना से बड़ी गवाही मैं आपको बताता हूँ, मेरे काम जो है वो अपने आप मेरे गवाह है। उन कामों पर तुम विश्वास करो, उस चमत्कारों पर तुम विश्वास करो, जो आश्चर्यकर्म मेरे द्वारा किए गए हैं उन पर तुम विश्वास करो। इसलिए यीशु मसीह इस संसार में आकर परमेश्वर का जो काम है उसने उसने परिपूर्ण किया है। और उसी वचन के द्वारा प्रभु हमें आशीषित करे, उन वचनों को स्मरण करे और अपने जीवन के अंदर आशीष का भागी हो। प्रभु आप सबको आशीष दे। आइए हम प्रार्थना करें। पिता, हम धन्यवाद करते हैं कि तूने अपने बेटे मसीह यीशु को हमारे लिए इस संसार में भेजा, ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वो अनंत जीवन को पाए। प्रभु, उनके कामों को कामों हमें गवाही देते हैं, उनके आश्चर्य कर्म हमें गवाही देते हैं, उनके भलाई के काम हमें गवाही देते हैं। उन कामों पर हम विश्वास करते हैं यीशु मसीह सच्चा है, वो मार्ग, सच्चाई और जीवन है। जीवन उसी में है, अनंत जीवन उसी का है जो उस पर विश्वास करता है। इसलिए आज हम विश्वास करते हैं कि यीशु जो परमेश्वर का प्रिय पुत्र इस संसार में आया, उनके द्वारा हमें जीवन मिले और बहुतायत का जीवन मिले। आमीन। प्रभु आप सभी को आशीष दे। आमीन। आज के वचन के मनन के अंदर हम पढ़ेंगे नीति वचन उनका ग्यारहवां अध्याय, उनके उन्नीस से लेकर इकतीस आयत आयत को हम पढ़ेंगे और सुनेंगे।
जो धर्म में दृढ़ रहता, वह जीवन पाता है, परंतु जो बुराई का पीछा करता, वह मृत्यु का कौर हो जाता है। जो मन के टेढ़े है, उनसे यहोवा को घृणा आती है, परंतु वह खरी चाल वालों से प्रसन्न रहता है। मैं दृढ़ता के साथ कहता हूँ कि बुरा मनुष्य तो निर्दोष न ठहरेगा, परंतु धर्मी का वंश बचाया जाएगा। जो सुंदर स्त्री विवेक नहीं रखती, वह थूथुन में सोने की नथ पहने हुए सुअर के समान है। धर्मियों की लालसा को केवल भलाई की होती है, परंतु दुष्टों की आशा का फल क्रोध ही होता है। ऐसे है जो छितरा देते हैं तो भी उनकी बढ़ती ही होती है, और ऐसे भी है जो यथार्थ से कम देते हैं और उनसे इस, इससे उनकी घटती ही होती जाती है।
उदार प्राणी हष्टपुष्ट हो जाता है, और जो औरों की खेती सिंचता है, उसकी भी सिंची जाएगी। जो अपना अनाज रख छोड़ता है, उसको लोग शाप देते हैं, परंतु जो उसे बेच देता है, उसको आशीर्वाद दिया जाता है। जो यत्न से भलाई करता है, वह औरों की प्रसन्नता खोजता है, परंतु जो दूसरे की बुराई का खोजी होता है, उस पर, उसी पर बुराई आ पड़ती है। जो अपने धन पर भरोसा रखता है, वह गिर जाता है, परंतु धर्मी लोग नए पत्ते की नाई लहलहाते हैं। जो अपने घराने को दुख देता है, उसका भाग वायु ही होगा और मूढ़ बुद्धिमान का दास हो जाता है। धर्मी का प्रतिफल जीवन का वृक्ष होता है और बुद्धिमान मनुष्य लोगों के मन को मोह लेता है। देख, धर्मी को पृथ्वी पर फल मिलेगा तो निश्चय है कि दुष्ट और पापी को भी मिलेगा।
इन वचनों के अंदर हम आ, सुनते हैं, एक धर्मी मनुष्य को क्या प्रतिफल है, एक दुष्ट और अधर्मी मनुष्य का क्या प्रतिफल है, उनके बारे में इन वचनों के अंदर हम काफ़ी चीज़ें हम देखते हैं। एक मनुष्य जो उनके रोज बरोज के व्यवहार से, उनके आचरण से, उनके कामों से, उनकी सोच विचार से अपने जीवन में कैसे फल को पाता है, उन प्रतिफलों को हम इन वचनों के अंदर हम पढ़ते हैं। तो पहले हम देखेंगे कि धर्मी मनुष्य के साथ क्या प्रतिफल आता है। तो हम पहले से जो हम पढ़ते हैं तो धर्मी मनुष्य जो धर्म में दृढ़ रहता है वो जीवन को पाता है। और दूसरी चीज, जो मनुष्य खरी चाल चलता है उससे यहोवा प्रसन्न रहता है, उनसे परमेश्वर प्रसन्न रहता है और उनकी बढ़ोतरी होती है, उनकी भलाई होती है, उनका वंश बचाया जाएगा। और जैसे दूसरे की खेत में पानी, पानी पिलाने, पिलाने वाला खुद भी पानी को पिएगा। और सब आशीष धर्मी के जीवन में परमेश्वर देता है। ये एक सच्चाई है। परमेश्वर का अनुग्रह को वो पाएगा और जीवन का वृक्ष के समान परमेश्वर उन्हें आशीष देता है और हर एक लोगों का मन को भी वो मोह लेगा और दूसरे आत्मा को भी वो बचाएगा। उनको पृथ्वी पर बहुत फल मिलेगा। धर्मी मनुष्य के बारे में सारी आशीष के बारे में यहाँ पर लिखा है। कैसे धर्मी मनुष्य जो धर्म के काम करता है, दृढ़ता में बना रहता है और दूसरों को वो चिंता करता है, दरिद्र लोगों के बारे में वो सोचता है और दूसरों की खेती के बारे में सोचता है और दूसरों की भलाई करने में वो मन रखता है, उसमें पर दूसरों के भलाई में वो प्रसन्न रहता है वो और सारी चीज़ों हम इसमें पढ़ते हैं, वहाँ पर आशीष ही आशीष हमें दिखाई देता है। लेकिन जो दुष्ट मनुष्य जो है, अधर्मी मनुष्य जो है, उनको उनको जो प्रतिफल मिलता है उनमें लिखा है वो मृत्यु का कौर होता है, यहोवा उनसे घृणा करता है, वो दोषित ठहराया जाता है और उसका आशा का फल क्रोध ही होता, होता है और उनके जीवन में घटी होती है। वो अपने जीवन के अंदर उनका जो धान है, अनाज जो है, वो अपने पास रख छोड़ता है, किसी को मदद करने की चाहत नहीं रखता और इसीलिए लोग उसे श्राप देते हैं। वो जो अनाज को बांटता है वो आशीष को पाता है, सारी बुराई उस पर आ पड़ती है। और ऐसा भी लिखा है कि धनी मनुष्य जो धन पर भरोसा रखता है वो गिर जाता है, लेकिन जो धर्मी मनुष्य लोग नए पत्ते के समान लह लहलाते हैं और जो अपने घराने को दुख देता है उनका भाग उस वायु ही होगा, मतलब उस वायु के समान होगा, उसका जीवन वायु के समान होगा। वो कहाँ से आता कहाँ चला जाता है उनका कुछ अता पता नहीं होता है, वैसे उनके जीवन में होता है। और मूढ़ मनुष्य, मूर्ख मनुष्य बुद्धिमान का दास हो जाता है, उनके जीवन में कोई आशीष नहीं रहता है। लेकिन हम देखते हैं कि एक और सच्चाई जिनके बारे में पवित्र शास्त्र में बताता है, रोमियो तीन और उसकी तेईस और चौबीस आयत में, कि इसलिए कि सबने पाप किया है और परमेश्वर की महिमा से रहित है, परंतु उसके अनुग्रह से उस छुटकारे के द्वारा जो मसीह यीशु में है, सेहत में धर्मी ठहराए जाते हैं। प्रियो, हम जानते हैं कि इस पृथ्वी पर कोई भी मनुष्य धर्मी नहीं, कोई भी मनुष्य न्यायी नहीं है। हर मनुष्य ने पाप किया है और परमेश्वर की महिमा से रहित है। तो हम यहाँ पर पढ़ते हैं कि अनुग्रह से, उसके अनुग्रह से, परमेश्वर का अनुग्रह जो हमें प्राप्त होता है, उसके उस छुटकारे के द्वारा जो मसीह यीशु में है, सेहत में मुफ्त में हम धर्मी ठहराए जाते हैं। अगर उन आशीष को हमें पाना है, उन आशीषों के अंदर में बनाए रहना है तो हमें उस छुटकारे की ज़रूरत है, उन यीशु मसीह पर विश्वास की ज़रूरत है जिनके द्वारा हम धर्मी ठहराए जाते हैं। तो जो धर्मी मनुष्य का जो प्रतिफल है, उन प्रतिफल को पाने के लिए हमें जो हमारा यीशु मसीह जो उद्धार करता है, उनके उस बलिदान पर, उनके पुनरुत्थान पर हमें विश्वास करना है और उसी के द्वारा हम धर्मी ठहर कर हम उस आशीषों को हम भागी होते हैं। प्रियो, एक और आशीष के बारे में हम यहाँ पर देखते हैं कि धर्मी का प्रतिफल जीवन का वृक्ष है। जैसे हम प्रकाशित वाक्य उसके बाईस अध्याय में पढ़ते हैं कि इस नदी के उस पार जो एक वृक्ष है, जिनमें हर समय हर आ, समय में हर महीने उसमें फल आते हैं और उनके पत्ते जो है वह जाति जाति के लोगों के लिए चंगाई के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। ऐसी आशीष प्रभु उस धर्मी व्यक्ति को देता है, मतलब कि यीशु मसीह पर विश्वास करने वालों को मिलता है। एक वृक्ष के समान, जीवन के वृक्ष के समान जो जीवन हम पाते हैं वही जो हम दूसरों को हम दे सकते हैं, दूसरे आत्मा को हम बचा सकते हैं। इसीलिए हमारे जो जीवन है वो आशीष में जीवन होने के लिए मसीह यीशु पर विश्वास की हमें जरूरत है और इस विश्वास में दृढ़ता से बने रहने की जरूरत है। उसकी आज्ञा को, परमेश्वर के भय को मानने की जरूरत है, तब हम आशीषों को पा सकते हैं। इसलिए इस वचनों को हम ज़्यादा से ज़्यादा हम मनन करें, उनको याद रखें कि अगर हमें आशीषित जीवन चाहिए, हमें हमारे जीवन के अंदर बढ़ोतरी चाहिए, हमारा स्वास्थ्य अच्छा चाहिए, तो उन वचनों को हम याद करें, मनन करें और मसीह यीशु के उस विश्वास में, उसके प्रेम में हम बढ़ते जाएं। इन वचनों के द्वारा प्रभु आप सभी को आशीष दे। आमीन।